तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप आपकी एसआईपी को रोकना चाहते हो, एसआईपी को कैंसिल करना चाहते हो ग्रो एप्लीकेशन के माध्यम से, तो आप कैसे एसआईपी को कैंसिल कर सकते हो और कैसे आपके मनी को आप बैंक तक ला सकते हो। मतलब कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि एसआईपी कैसे कैंसिल करी जाती है और आपका जो एसआईपी में जो पैसा है, आपका जितना भी मनी है, उसका आपके बैंक अकाउंट में आप कैसे ला सकते हो। तो बिल्कुल कंप्लीट डिटेल आज की वीडियो में आपको मिलेगी। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं विकास स्वागत करता हूँ आपका Grow Business Finance Hub में। एंड जल्दी से शुरू करते हैं आज की वीडियो को, देन बिल्कुल कंप्लीट बताएंगे जिससे आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हो। तो दोस्तों साइड में आपको मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी। चलो दोस्तों जल्दी से हम चलते हैं हमारी ग्रो एप्लीकेशन में। तो दोस्तों सिंपली हम चलेंगे सबसे पहले ग्रो एप्लीकेशन में। दोस्तों जैसे ही हम हमारी ग्रो एप्लीकेशन ऑन करेंगे तो ये हमसे हमारा एम पिन मांगेगा। तो सिंपली मैं मेरा पिन डाल देता हूँ। पिन डालने के बाद दोस्तों जैसे ही हम इसमें लॉगिन होंगे तो दोस्तों नीचे की तरफ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा mutual fund का। तो सिंपली दोस्तों हमको क्या करना है, mutual fund वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही हम mutual fund वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ऊपर की तरफ हमको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो सिंपली दोस्तों इस बार हमको क्या करना है, हमको चलना है एसआईपी पे। दोस्तों जैसे ही आप एसआईपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो नीचे की तरफ आपके जितने भी फंड है जिसमें आपने एसआईपी ले रखी है वो फंड आपको शो हो जाएंगे। जैसे सपोज कर लीजिए मेरे को कौन सा फंड इसमें से निकालना है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। जैसे सपोज कर लीजिए दोस्तों, मुझे दोस्तों ये एक्सिस ब्लू चिप फंड है, ठीक है। इसमें क्या करना है दोस्तों, इस एसआईपी को मुझे कैंसिल करना है, ठीक है। तो सिंपली मैं इस फंड पे क्लिक करूंगा। दोस्तों जैसे ही मैं इस फंड पे क्लिक करूंगा तो ऊपर की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखेगा कैंसिल एसआईपी। तो सिंपली दोस्तों मेरे को क्या करना है, कैंसिल एसआईपी पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही मैं कैंसिल एसआईपी पे क्लिक करूंगा तो नीचे की तरफ मुझे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक आएगा कैंसिल दिस एसआईपी, ठीक है, और आएगा स्किप इंस्टॉलमेंट। स्किप इंस्टॉलमेंट का मतलब ही है ये है कि आप एसआईपी इसलिए कैंसिल करना चाहते हो क्यों आपके पास फंड नहीं है, ठीक है, लेकिन अभी हमको कैंसिल ही करनी है, इसलिए हम क्या करेंगे, कैंसिल दिस एसआईपी पे क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे ही आप कैंसिल दिस एसआईपी पे क्लिक करोगे तो वैसे ही आपके पास दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, ठीक है, डोंट कैंसिल और एक आएगा कंफर्म कैंसिल। तो हमको कंफर्म कैंसिल पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप कंफर्म कैंसिल पे क्लिक करोगे तो हमारी एसआईपी वो कैंसिल हो जाएगी। यहाँ पे गॉट इट लिखा हुआ है, हम गॉट इट पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों सिंपली जो जो हमने एसआईपी कैंसिल करी थी वो एसआईपी कैंसिल हो गई, लेकिन दोस्तों अभी हमारा फिफ्टी परसेंट काम हुआ है, अभी हमारा पैसा बैंक तक नहीं आएगा। पैसे को बैंक में लाने के लिए आपको क्या करना है उसके लिए वीडियो को कंप्लीट वॉच करिए। अगर आप स्किप कर दोगे तो बिल्कुल भी आपको समझ में नहीं आएगा और दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों अब हमको कैसे चेक करें कि हमारी एसआईपी कैंसिल हुई है या नहीं, तो इसके लिए दोस्तों हमारा जो फंड था देख लीजिए, हम एसआईपी वाले सेक्शन में ही हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है Axis blue chip fund. Simply हम इस पर टैप करेंगे। दोस्तों जैसे ही आप इस पर टैप करोगे तो यहाँ पे आपको देख लीजिए एसआईपी कैंसिलेशन इन प्रोग्रेस, ठीक है, मतलब आपका जो कैंसिलेशन प्रोसेस है वो चल रहा है, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, हमारी एसआईपी तो हमने कैंसिल कर दी, लेकिन बैंक में पैसा आ, आ सके इसलिए आपको क्या करना है, आपकी जो एसआईपी है उसको क्या करना है, रिडीम करना है। अब रिडीम कैसे करना है उसके लिए भी मैं आपको बिल्कुल कंप्लीट बता देता हूँ। तो दोस्तों रिडीम करने के लिए हम क्या करेंगे, चलेंगे हमारे डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे। देख लीजिए ऊपर की तरफ है हमारा ऑप्शन। यहाँ पे दोस्तों जो हमारा फंड था जिसमें हमने एसआईपी को कैंसिल करा था वाला फंड यहाँ पे हम देखेंगे। तो दोस्तों वाला फंड जो मेरा है।
फंड, ये देख लीजिए ये वाला फंड था, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों जैसे आप इस पर टैप करोगे तो आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, ठीक है। दो में से दोस्तों ऊपर वाला ऑप्शन है रिडीम का। दोस्तों जैसे हम रिडीम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे कंप्लीट पैसा निकालना है, क्योंकि हमने हमारी एसआईपी को रोक दिया है, ठीक है, कैंसिल कर दिया है। तो सिंपली रिडीम ऑल पे क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप रिडीम ऑल पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो दोस्तों नीचे की तरफ आपको बता देगा अगर आप टाइम पीरियड से पहले आपका जो फंड है वो उसको निकाल लेते हो, विड्रॉ कर लेते हो, ठीक है, तो mutual fund जो mutual fund है वो आपसे कुछ चार्जेस लेता है, तो वहाँ नीचे की तरफ आपको चार्जेस शो होंगे। मेरा जो एक्सिस लोड है दोस्तों वो मेरा ग्यारह रुपये समथिंग का लग रहा है, वो नीचे आपको शो हो रहा होगा, ठीक है। तो मेरे को एच डी एफ सी में मेरा पैसा चाहिए, ठीक है, तो मैं सिंपल सा दोस्तों नीचे वेरीफाई लिखा हुआ है, वेरीफाई रिडीम ऑल, इस पर क्लिक करूँगा। दोस्तों जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मेरा मोबाइल नंबर और जो मेल आईडी मैंने रजिस्टर्ड कर रखी है उसमें मेरे पास एक ओटीपी आएगा। तो सिंपली दोस्तों ओटीपी हमको सबमिट करना है। ओटीपी दोस्तों मेरा ऑटोमेटिक इसमें डल गया है, अब मैं इसको कंफर्म करूँगा नीचे। दोस्तों जैसे ही मैं नीचे इसको कंफर्म करूँगा तो दोस्तों ये कुछ प्रोसेसिंग लेगा। देन देख लीजिए हमारा जो रिडीम ऑर्डर प्लेस हो चुका है, ठीक है। अब ये बता रहा है दोस्तों हमारा जो पैसा है, ठीक है, अभी जो ऊपर लिखा हुआ दोस्तों अमाउंट की कितना अमाउंट है, नीचे लिखा हुआ है एनएवी, एनएवी सात जुलाई, ठीक है, आज की डेट। और ये बोल रहा है कि आपके बैंक में ट्रांसफर कब तक होगा, वो बोल रहा है ग्यारह जुलाई, मतलब ग्यारह जुलाई तक ये पैसा हमारे बैंक अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने कंप्लीट आपको बता दिया है। तो दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पे देख लीजिए पूरा कंप्लीट दिख रहा है, नीचे मैं डन पे क्लिक कर दूंगा। दोस्तों जैसे ही मैं डन पे क्लिक करूँगा तो देख लीजिए हमारा जो एक्सिस ब्लू चिप फंड है, ठीक है, इसकी दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है रिडीम और जितने भी मेरे यूनिट थे वो कंप्लीट यहाँ पे आ चुके हैं, ठीक है। तो दोस्तों बिल्कुल कंप्लीट जानकारी आज की वीडियो में मैंने दी है, ठीक है। अगर आपने बिल्कुल स्किप करके नहीं देखा है इस वीडियो को तो बिल्कुल आप स्टेप बाय स्टेप समझ गए होगे, ठीक है। तो दोस्तों जय श्री श्याम, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। एंड आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय श्री श्याम दोस्तों।